नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज और देवभूमि लाइव में आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ तरन्नुम जहां शेख। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। उत्तराखंड में बीजेपी को बम्पर बहुमत मिली है। बीजेपी की संसदीय बोर्ड में आने वाले दिनों में एक बैठक होने जा रही है। बैठक में सीएम के नाम पर चर्चा की जाएगी। तो कई मायनों में जो बैठक है वो खास मानी जा रही है, क्योंकि सीएम फेस को लेकर अब चर्चाएं काफी ज्यादा तेज हो चुकी है। देखिए, बहुमत से सत्ता में तो आई बीजेपी, लेकिन अब सीएम फेस को लेकर मंथन जो है वो लगातार जारी है। क्या लगता है इस बार वापस से धामी के हाथ में कमान जाएगा या फिर कोई नया नाम आएगा, इसको लेकर भी चर्चाएं लगातार जारी है। तो बीजेपी के संसदीय बोर्ड में आने वाले दिनों में एक बैठक होने वाली है और ये बैठक कई मायनों में खास है। सीएम फेस को लेकर यहाँ पर चर्चाएं की जाएंगी और आपको बता दें कि सीएम फेस को लेकर कई नाम जो है वो आगे है और ऐसे में इस बैठक में उन नामों पर चर्चा की जाएगी, किसके हाथ में कमान दिया जाएगा प्रदेश का, प्रदेश का मुखिया कौन बनेगा, इसको लेकर भी लगातार अब सवाल उठ रहे हैं और ऐसे में ये बैठक खास मानी जा रही है। देखिए, उत्तराखंड में एक बार फिर से बीजेपी ने जीत दर्ज की है। हालांकि ये जो जीत है 2017 के मुकाबले बीजेपी को यहाँ पर 10 सीटों का झटका जरूर, जरूर लगा है, लेकिन फिर भी पूर्ण बहुमत के साथ बीजेपी सत्ता में आई और एक बार फिर से जनता ने जो है वो बीजेपी पे भरोसा जताया है। पहाड़ों में एक बार फिर से कमल खिला है और बीजेपी की अब संसदीय बोर्ड की एक बैठक होने जा रही है। तो हमारे साथ bureau chief doctor Praveen ji जुड़ चुके हैं। प्रवीण जी, जिस तरीके से भारी बहुमत के साथ बीजेपी एक बार फिर से सत्ता में आई है, लेकिन अब कहीं ना कहीं सीएम फेस को लेकर चर्चाएं जो है वो हो रही है, क्या लगता है एक बार क्या फिर से धामी के हाथ में कमान आएगी या फिर कोई नया नाम आएगा?
देखिए, ये देखना तो बड़ा दिलचस्प होगा। पूरे राज्य की जनता और तमाम राजनीतिक पार्टियां भी ये देख रही है कि आखिर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन होंगे। सबके मन में जिज्ञासा है, क्योंकि इतिहास यहाँ पर अपने आप को लिखा गया है, क्योंकि राज्य बनने के बाद कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है जो सत्ता तक दोबारा पहुंची है।
हम्म।
पहली बार ऐसा हुआ है कि बीजेपी सत्ता में रहते हुए सत्ता को दूसरे सत्ता के लिए जो है वो अपनी जीत हासिल कर दी है। लेकिन बीजेपी के सामने मुश्किल अब पैदा ये हो गया कि उनके मुख्यमंत्री हार गए, यानी कि टीम जीत गई है, कैप्टन हार गए हैं, और नए कैप्टन कौन होंगे ये देखने वाली बात होगी। पार्टी में एक धारा धारा का ये मानना है कि नए जो कैप्टन, वर्तमान कैप्टन को ही बनाया जाए, क्योंकि उनके नेतृत्व में ही पूरा चुनाव लड़ा गया और उन्हीं के नेतृत्व में जीत दर्ज की है।
हम्म।
तो कई जो पार्टी के नेता हैं वो मानते हैं कि पुष्कर सिंह धामी को ही मुख्यमंत्री बने रहना चाहिए। उनका ये भी तर्क है कि क्रिकेट में भी कई बार कैप्टन जीरो पे आउट हो जाते हैं, लेकिन टीम जीत जाती है, तो कैप्टन को आप नहीं बदलते हर वक्त।
हम्म।
तो अब देखने वाली बात होगी। आज बहुत ज्यादा राजनीतिक हलचल नहीं है। तमाम जो पार्टियां, राजनीतिक पार्टियां हैं, कांग्रेस बीजेपी दोनों की बात करें, कांग्रेस बुरी तरह हार चुकी है, लड़खड़ा चुकी है और उसको खुद पर खुद को खड़ा करना पड़ेगा।
हम्म।
बीजेपी के सामने दिक्कत यह है कि वो नए मुख्यमंत्री का चुनाव कैसे करे। क्या विधानमंडल दल से कोई एक मुख्यमंत्री हो या पुष्कर सिंह धामी को फिर से मुख्यमंत्री पद पर आसीन किया जाए। इसको लेकर जो खबर आ रही है कि दिल्ली में अभी एक दो दिन बाद पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक होगी, उस बैठक के बाद यहाँ पर विधायक दल की बैठक होगी और जो भी निर्णय होगा विधायक दल में होगा।
हम्म। बिल्कुल प्रवीण जी, और इस पे कहीं ना कहीं विचार विमर्श जो है वो लगातार जारी। प्रवीण जी, इसमें से जानकारी आपसे ये भी चाहेंगे कि आखिर वो कौन-कौन से नाम है जो सीएम फेस के लिए सामने आ रहे हैं?
देखिए, पुष्कर सिंह धामी तो सबसे जो ज्यादा चर्चा में है ही। इसके अलावा आप बात करें तो मदन कौशिक जो कि प्रदेश अध्यक्ष, उनका भी नाम चल रहा है, जो सबसे अधिक बार जीत चुके हैं बिशन सिंह चुफाल का भी नाम है।
हम्म।
अब इसके अलावा धन सिंह रावत है, कई सारे चेहरे हैं जो मुख्यमंत्री बन सकते हैं। बीजेपी के कई नेताओं से ऑफ द रिकॉर्ड बात हुई कि उन्होंने कहा ये कहना था कि दिल्ली में जो भी बैठक होगी, दिल्ली की पार्लियामेंट्री बैठक बोर्ड में जिसके नाम पर सहमति बन जाएगी, विधायक दल में जिसके नाम पर सहमति बन जाएगी वो मुख्यमंत्री बन जाएंगे। उनका यह भी कहना है कि तमाम जो नेता है हमारे वो पद को संभालने के लिए, मुख्यमंत्री पद को संभालने के लिए, सत्ता को चलाने के लिए तैयार हैं।
जी प्रवीण जी, अगर ऐसे में हम बात करें तो ये महाजीत का जो महाजश्न है वो साफ तौर पर कार्यकर्ताओं में अभी भी है, कहीं ना कहीं वो जोश देखने को मिल रही है। लेकिन वही अगर हम बात करें 2017 के मुकाबले इस बार कहीं ना कहीं बीजेपी को 10 सीटों का नुकसान भी हुआ, तो ऐसे में अब पार्टी की क्या कुछ आगे की रणनीति होगी?
निश्चित तौर पर बीजेपी जीती जरूर है, लेकिन आप कांग्रेस भी आप कह सकते हैं कांग्रेस भी आगे बढ़ी है, लेकिन कांग्रेस सत्ता तक नहीं पहुंच पाई और सत्ता से बहुत पहले रह गई।
हम्म। हम्म।
जादू आंकड़े की तो बात ही छोड़ दीजिए, लेकिन कांग्रेस के लिए एक सांत्वना बस आप ये कह सकते हैं कि वोट परसेंटेज में वृद्धि हुई है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उत्तराखंड जैसे छोटे राज्य में आप कार्यकर्ता को कैसे बांध कर रखेंगे। आप बीजेपी के लिए दिक्कत यह है कि वो जो नए मुख्यमंत्री होंगे उनके उनको एक परीक्षा देना होगा, अग्नि परीक्षा से गुजरना होगा कि आपने पिछला पांच साल, आगे का पांच साल किस रणनीति के साथ आगे बढ़ेंगे, आगे चुनाव, निकाय चुनाव है, लोकसभा चुनाव होने हैं, इसमें भी उनकी परीक्षा होगी।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं यहां से एक बड़ी जिम्मेदारी बीजेपी के नेताओं के, जो मुख्यमंत्री बनेंगे उनके कंधे पर होगी।
प्रवीण जी देखिए, अगर बात की जाए दो दशक से बहुत बार ऐसा हुआ है कि ये रिकॉर्ड टूटा है दो दशक के बाद कि सत्ता परिवर्तन को लेकर जिस तरीके से होता था कि पहाड़ों में पांच साल के बाद किसी की भी सरकार रिपीट नहीं होती थी, लेकिन यहाँ पर बीजेपी की सरकार जो है वो रिपीट भी हुई और कहीं ना कहीं जो जनता की उम्मीदें हैं प्रवीण जी वो और भी बढ़ जाती हैं।
बिल्कुल बड़ी बात यह है कि जनता की उम्मीदें तो बढ़ी ही है। इसके बाद जन समस्याएं जो है जिसको लेकर विपक्ष जनता के बीच गई और विपक्ष ने वोट पाने में भी सफलता हासिल की, वोट परसेंटेज बढ़ाने में भी सफलता हासिल की, उसमें है महंगाई, बेरोजगारी और जो सरकारी नौकरी, ये कुछ ऐसे मुद्दे।
हम्म।
इसके अलावा पलायन एक बड़ा मुद्दा राज्य बनने के साथ ही रहा है। तो इन सब मुद्दों पे काम करना होगा। देखने वाली बात होगी कि नई सरकार, नए मुख्यमंत्री, नया कैबिनेट उनका किस तरह से इसमें काम करता है और किस तरह से नई सरकार जो है आगे बढ़ के इन सब मुद्दों पे काम करने की कोशिश करती है।
प्रवीण जी देखिए, आपसे जानकारी ये भी चाहेंगे कि जिस तरीके से महाजीत का जो महाजश्न है वो साफ तौर पर देखा तो अभी भी जा रहा है, वहां पर पहाड़ों के लोगों का क्या कुछ कहना है इस जीत को लेकर?
देखिए, आम जनता पहले से तय था कि बीजेपी या तो सत्ता से बाहर जाएगी या सत्ता में बरकरार रहेगी। चुनाव में जब भी कोई पार्टी जाती है तो यही या तो विपक्ष सत्ता में आता है या फिर विपक्ष जो है विपक्ष में ही रह जाता है। एक बार फिर जब यहाँ पर महाजश्न हुआ है, कल भी हुआ, तमाम जो कार्यकर्ता हैं आज भी गुलाल खेल रहे हैं और निश्चित तौर पर यह होली तक ये चीजें चलती रहेगी जब तक कि नए मुख्यमंत्री शपथ ग्रहण नहीं ले लेते हैं।
हम्म
तो आप कह सकते हैं कि पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर कार्यकर्ताओं में तो जोश है ही, साथ ही कि किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, बीजेपी के सामने यह भी एक चुनौती है और बीजेपी इस जिम्मेदारी से किस तरह से आगे बढ़ती है, किस रणनीति के साथ।
बिल्कुल प्रवीण जी की बीजेपी के अब आगे की क्या रणनीति होती है ये बिल्कुल देखने वाली बात होगी। लेकिन प्रवीण जी अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं बीजेपी ने, जनता ने जो है एक बार फिर से बीजेपी पर पूरा भरोसा जताया है। विकास को देखते हुए बीजेपी के कामों को बहुत बारीकी से यहाँ पर जनता ने देखा है। यही नतीजा है कि एक बार फिर से पहाड़ों पर कमल खिला है।
बिल्कुल जनता अब चाहती है कि बीजेपी सत्ता में रहे, यही इस जनादेश का आदेश है या इशारा है। अगर जनता अब ये चाहती है कि बीजेपी ही सत्ता में रहे तो जनता के लिए सरकार को काम भी करना होगा। जनता निश्चित तौर पर अपना मैंडेट जनता की तरफ से सरकार को मिल गया, बीजेपी को मिल गया है, लेकिन अब जनता के प्रॉब्लम के साथ, जनता की समस्याओं के साथ, जनता के जो है आकांक्षाओं के साथ सरकार को खड़ा होना होगा और सरकार उसी ओर बढ़ना होगा, वरना जो है अगले चुनाव जो भी चुनाव होने वाले हैं फिर उसमें जनता नाराज हो जाएगी।
हम्म
ये बात बीजेपी भी जानती है और तमाम जो सत्ता में बैठे हुए जो आने वाले लोग होंगे वो भी जानते हैं। तो निश्चित तौर पर बीजेपी काम कर लेकिन ये जानी जाती, जमीन पे उनका एक आप कह सकते हैं एक नेटवर्क है और नेटवर्क के सहारे किस तरह से जनता की समस्याओं को के, के समाधान के लिए आगे बढ़ती है, ये देखने वाली बात होगी। और निश्चित तौर पर जो बातचीत हो रही है तमाम बीजेपी के नेताओं से, विधायकों से, मंत्रियों से जो कि अभी वर्तमान में है, वो सभी यही कह रहे हैं कि हम एक चुनाव जीतते हैं तो दूसरे या हारते हैं तो उसके बाद तुरंत दूसरे चुनाव के लिए तैयार हो जाते हैं और जनता के साथ खड़े हो जाते हैं।
बिल्कुल, और यही नतीजा है कि एक बार फिर से जनता ने बीजेपी पर भरोसा जताया है। प्रवीण जी यहाँ पर हम आपसे विस्तार से जानना चाहेंगे, देखिए सीएम फेस के लिए तो यहाँ पर चर्चाएं हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं मंत्रिमंडल को लेकर भी यहाँ पर चर्चाएं जो है वो तेज हो चुकी है।
अब बिल्कुल सीएम फेस सबसे पहले तो अभी देखने वाली बात होगी कि मुख्यमंत्री कौन बनते हैं और मुख्यमंत्री बनने के बाद हर मुख्यमंत्री का सोचने का, देखने का नजरिया अलग-अलग होता है।
हम्म।
उनके कुछ अपने जो है प्राथमिकताएं होती है और पार्टी के प्राथमिकताओं के साथ वो जो मुख्यमंत्री होते हैं वो बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री के जैसे ही फेस का ऐलान होगा उसके बाद मंत्रिमंडल के, के गठन पर भी बातचीत होगी। हालांकि बातचीत तो चल रही होगी पार्टी के अंदर खाने, लेकिन यह बात तय है कि जो पुराने मंत्री हैं उसमें से ज्यादा को रिपीट किए जाएंगे जो कि पार्टी में बने हुए हैं।
हम्म।
कुछ मंत्री पार्टी छोड़कर बीजेपी में चले गए हैं, माफ कीजिएगा बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में चले गए पिछले चुनाव में, उनकी जो, जो जगह खाली हुई उसमें नए लोगों को सेट किया जाएगा। और एक बात यह भी तय है कि पिछली बार जिस तरह से प्रेशर में दिखी थी बीजेपी, जो कांग्रेसी बीजेपी में आए थे पिछले चुनाव में, उस, उनको मंत्रिमंडल में जगह देनी पड़ी थी, लेकिन उनकी जगह जो खाली हुई है वहां पर निश्चित तौर पर बीजेपी के जो नए विधायक होंगे उनको जगह मिलेगी, कुछ नए को भी मिलेगी और कुछ अनुभवियों को भी जगह दी जाएगी, ये साफ है।
ठीक प्रवीण जी, और इसी के साथ अगर हम बात करें जिस तरीके से जनता अपने जहन में विकास को लेकर खास करके पहाड़ों में किस तरीके से विकास करना है इसको जहन में रखते हुए एक बार फिर से बीजेपी को तो लेकर आ चुकी है, लेकिन अब क्या लगता है पहाड़ों की तस्वीरें किस तरीके से बदलेगी?
जी, जैसे ही हम पहाड़ की बात करते हैं तो पहाड़ जैसी समस्याएं भी पहाड़ शब्द के साथ ही खड़ा भी हो, हो जाती है। आप पहाड़ में आप जब जाएंगे तो एक दो दिन घूमने के लिए तो पहाड़ बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वहां की बड़ी समस्या है, वहां पे सिंचाई की व्यवस्था करना, वहां के पलायन को रोकना। सबसे बड़ी बात है कि जो प्राथमिक सुविधाएं हैं, प्राइमरी जो, जो आपको फैसिलिटीज है उनको मुहैया करा, करानी पड़ेगी। जैसे स्वास्थ्य की सुविधाओं में आज भी जो है दिक्कत है, स्कूल में टीचर रहे, अस्पताल में डॉक्टर रहे, पलायन कम हो, स्थानीय स्तर पर रोजगार हो, ये बड़ी समस्याएं हैं।
हम्म।
और किस तरह से उत्तराखंड के पानी को, जो कि कहते हैं उत्तराखंड को ऊर्जा प्रदेश कहते हैं, इसको किस तरह से ऊर्जा प्रदेश के रूप में और विकसित किया जाए, क्योंकि ऊर्जा प्रदेश भले ही हमने नाम दे दिया लेकिन उस स्तर से हम आगे नहीं बढ़ पाए जिस, जिस तरह से हमें बढ़ना चाहिए था, जितना हमारे पास जो जल संसाधन है। तो इस, इस विषय पर भी काम करना होगा। नए सर, सरकार के सामने जीत तो है ही, लेकिन इसके साथ चुनौतियां भी है, इसी चुनौतियां के साथ उनको आगे भी बढ़ना होगा।
बिल्कुल प्रवीण जी, और नई अब सरकार के पास चुनौतियां बहुत है, लेकिन अगर इसी के साथ हम विपक्ष की बात करें प्रवीण जी, 2017 में जिस तरीके का प्रदर्शन रहा है उससे थोड़ा सा अच्छा यहाँ पर प्रदर्शन विपक्ष का देखने को मिला है, लेकिन वो सत्ता के कुर्सी तक नहीं पहुंच पाई। आखिर कहाँ क्या कमी रह गई थी?
जी देखिए, विपक्ष का प्रदर्शन बेहतर रहा ये तो आप कह सकते हैं, उनको मन बहलाने के लिए उनके लिए तो ठीक है, लेकिन एक पार्टी जीतती है, सत्ता तक पहुंचती है तो उनके पास ताकत होता है।
हम्म।
लेकिन जब आप पांच साल से पहले ही वनवास में हैं, पांच साल का और आपको वनवास मिल गया तो दस साल का लंबा वनवास हो जाता है।
हम्म।
आपको अपने कार्यकर्ताओं को बांधे रखना है, आपको जनता के बीच जा, जाना है, ये तमाम चीजें हैं। कांग्रेस के लिए आगे का सफर बहुत मुश्किल है उत्तराखंड जैसे राज्य में।
जहाँ पर आम आदमी पार्टी की एंट्री हो चुकी है। आम आदमी पार्टी भी जिस तरह से आगे बढ़ती है वो कांग्रेस के वोट बैंक में ही ज्यादा सेंधमारी करती है। तो अब कांग्रेस को यहां से खुद को खड़ा करना पड़ेगा, एक नए लीडरशिप के नेतृत्व में आगे बढ़ना होगा और कहीं ना कहीं जनहित के मुद्दे को आम जन सरकार तक पहुंचाना होगा, आम जनहित के मुद्दों के लिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी, नहीं तो उनका यात्रा बेहद ही कठिन है और आगे का जो सफर है वो बहुत मुश्किल भरा होने वाला है।
बिल्कुल, कांग्रेस के लिए सफर जो है वो मुश्किल वाला, लेकिन वही अगर हम आम आदमी की बात करें बात करें तो आम आदमी पार्टी ने प्रदर्शन भी बेहतर किया है, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं वो भी चुक गई, सत्ता की कुर्सी तक वो भी नहीं पहुंच पाई।
देखिए, आम आदमी पार्टी इस पहली बार सत्ता के लिए यहाँ पे लड़ाई लड़ रही थी, पहली बार अपनी राजनीतिक या सियासी जमीन यहाँ पे तलाशने की कोशिश कर रही थी और सियासी जमीन निश्चित तौर पर को जो भी हासिल हुआ उनके लिए फायदे, फायदे में ही आम आदमी पार्टी रही है, लेकिन उनके पास संगठन नाम की अभी चीज नहीं है।
हम्म।
उनको जमीन पे काम करना होगा। अभी जो भी जितने भी वोट परसेंटेज उनको मिले हैं वो सिर्फ प्रचार प्रसार के बदौलत मिले हैं। जमीन पर जो है काम करना होगा, संगठन के स्तर पर काम करना होगा, जो लग-, लगभग नहीं के बराबर है। आप सिर्फ प्रचार प्रसार के बदौलत नहीं जीत सकते, जनता की समस्याओं के साथ आपको लड़ना पड़ेगा। पांच साल तक जनताओं के साथ खड़-, जनता के साथ खड़ा होना पड़ेगा और जनता को ये दिखाना पड़ेगा, भरोसा में लाना पड़ेगा कि आ, आप जो है उनके लिए काम कर सकते हैं। तो आम आदमी पार्टी के लिए भी एक सीख है यहाँ पर।
बिल्कुल प्रवीण जी, कहीं ना कहीं जनता का भरोसा जीतना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। प्रवीण जी हमारे साथ जुड़े, आपने तमाम जानकारी हमसे साझा की। आप।